नमस्कार आपके साथ मैं हूँ हिंगलाजदान और आप देख रहे हैं जी राजस्तान की स्पेशल सीरीज किस्सा सियासी और किस्सा सियासी में मध्यप्रदेश में जोतिरा देत्य सिंधिया ने कमलनाथ की सरकार कैसे गिराई थी इस सियासी कहानी का आज चौथा एपिसोड हैं अब तक हम ये बात कर चुके हैं कि कैसे गुडगाओं के होटल में कॉंग्रिस विधायकों को एकठा कर सरकार गिराने का प्लान फेल हुआ फिर बेंगलूरू में कुछ विधायकों को जुटाया गया यहां से भी दो विधायकों को कॉंग्लिस तोड़ने में काम्याब रही और फिर जेपी नड़ा के बेटे की शादी में आया मिशाह कुछ फटकारते हैं कुछ सलाह देते हैं और इस ऐसे प्लान B पर काम करने को कहते हैं अमिशा का सिंगनल मिलते ही बीजेपी ने लॉच्क किया इस ऑप्लान B आज यहीं से आगे की कहानी वैसे तो सियासत में इंस्तेंटप्लाण इंस्तेंटप्रफिट यह लॉस होता नहीं हैं सियासी खिलाडी कभी भी तातकालिक नफे नुकसान को ज़ादा तवज़ो देते नहीं हैं उनकी रणनीती हमेशा दिर्गकालिक लक्षां को ही ध्यान में रखकर बनती हैं और उसके लिए आज हारना पड़े तो भी मंजूर हैं क्योंकि लक्षे तो कल को जीतना है खेर आठ तारी को सिंधिया गुट के मंतरी और विधायक सरकारी गाडियां छोड़ कर अपनी प्राइवेट गाडियों से आगरा पहुंसते हैं कुछ भोपाल से गुप चुप तरीके से निकलते हैं तो कुछ गौलियर से आगरा में अपने सुरुक्षा कर्मियों को भी व पूटल में पहुंचे इन विधायकों से मुलाकात की सिंधिया ने अपने साथ हो रहे अपमान की बाते कही भावुक बाते कही तो सभी विधायकों और मंतरियों ने कहा महराज आपके सम्मान में आप जो कहेंगे करने को तयार हैं मंतरी विधायक का पद तो बहुत छोटी सिंधिया ने सब से कहा कि अब बड़ा फैसला लेने का वक्त है आगे का सफर जो भी होगा आपका रहा हमारा साथ होगा लेकिन अब भी अगर किसी को वापस जाना है तो वो जा सकता है लेकिन सब ने सिंधिया को यही कहा कि हम आपके साथ हैं हमारे किस्सा सियासी के पिछले तीन एपिसोड और इस एपिसोड की यहां तक कहानी देखने के बाद आप ये तो समझ गई होंगे कि बीजेपी का प्लान ए ये था कि कुछ विधायकों को साथ मिला कर कमलना सरकार गिराई जाए और प्लान बी कि सिंधिया को ही साथ मिला लिय जाए 20-25 विधायक तो अपने आप ही आ जाएंगे खैर सिंधिया ने कहा कि आप सब तयार हो तो आपको आगे की योजना पुरुशुतम पराशर बताएंगे पुरुशुतम पराशर लंबे समय से सिंधिया के सहयोगी रहे हैं पराशर ने सभी विधायकों को बताया कि सब लोगों के फोन बन थे स्टाफ को भी नहीं पता कि साब गए कहा हैं दिगविजय ने सिंधिया को फोन किया सिंधिया दिल्ली में थे स्टाफ ने फोन उठाया कहा साब को बुखार है आराम कर रहे हैं दिगविजय ने विविक तनखा को फोन किया कहा सिंधिया को कहो ए देखरेक में उसी होटल में हैं जिसका किला भेदने में कमलनाथ पहले ही फेल हो चुके हैं। फोन पर बेंगलूरू से अर्विन भधोरिया को जोड़ा गया और भधोरिया को कहा गया कि अब कोई भी विधायक वापस नहीं जाना चाहिए। लेकिन कोई ये नहीं समझ पा रहा था कि सिंधिया करेंगे क्या। बीजेपी में शामिल होंगे या अपने विधायकों को बेंगलूरू में कठा कर कॉंग्रिस से ही अपनी बात मनवाएंगे। कौन जानता था कि सिंधिया नए सफर पर जाने का फैसला ले चुके हैं। 10 मार्च के दिन सुबह करीबे 11 बजे सिंधिया अपने घर से निकलते हैं। मीडिया वाले सवाल तो करते हैं लेकिन वो हैपी होली बोलकर आगे निकल जाते हैं। अपनी गाड़ी खुद ड्राइव करके निकलते हैं। दिल्ली में लोधी होटल पहुंचते हैं। यहां वो गाड़ी बदलते हैं इनुवा में बैठकर निकल जाते हैं ग्रह मंत्री आमिश शाह से मिलने। मीडिया की गाड़ीयां पीछा तो करती हैं लेकिन रास्ते में सिंधिया को संदिश मिलता हैं। गाड़ी रास्ता बदलती हैं और गुद्रात हाउस पहुंच जाती हैं। कुछी देर में अमिश शाह भी यहां पहुंच जाते हैं और सिंधिया को लेकर पीएम मोधी से मिलने निकलते हैं। गाड़ी में पीछे की सीट पर तीन लोग थें। ग्रामंत्रिया में शाह, जोतीर दित्य सिंधिया और राज्यसभा सांसद जफर इसलाम। जफर इसलाम उस वक्त राज्यसभा के सांसद नहीं थे। पीएम मोधी के साथ सिंधिया की करीब 30 मिनट तक मीटिंग चली और ये साफ हो चुका था कि सिंधिया अब बीजेपी के साथ ही आगे का सियासी सफर तै करेंगे। जिस वक्त सिंधिया और पीएम की मुलाकात हो रही थी उसी वक्त कॉंग्रिस से उनका इस्तिफा भी सामने आया। लेकिन एक खास बात सिंधिया और मोधी की इस मुलाकात की फोटो आज तक सामने नहीं आई हैं अब सिंधिया को बीजेपी में कौन लाया इसके पीछे अल करूल ने बाया हैं सिंधिया की पत्नी पृधर दरशिनी गुजरात के बडूदा राज परिवार से हैं प्यएम मोधी ने भी 24 का चुनाओ बडूदा से ही लड़ा था और राज परिवार ने प्यम का सपोर्ट भी किया था और मोधी ने ऐसी वक्त राज परिवार को ये संदिश दिया था कि इसंदिया को बीजेपी मिलाया जाए। कोई कहता है कि अरुन जेड्ली अगर कुछ वक्त तक और जिदा रहते तो वो इसंदिया को बीजेपी में लाकर ही रहते। खर जो भी हो 10 मार्च 2020 के दिन ये साफ हो गया कि सिंदिया अब बीजेपी के साथ हो चले हैं इधर होपाल में बैठे मुख्यमंद्री कमलनात और कॉंग्रिस की पूरी टीम इस कोशिश में लगी थी कि सिंधिया तो चले गए लेकिन बैंगलूरू में बैठे उन विधायकों से अगर संपर्क हो तो उनको किसी भी तरह से मना कर वापस लाय जाये लेकिन कोई संपर्क नहीं हो पाया इधर सिंधिया का कॉंग्रेस से इस्तिफा आया उदर सारे विधायकों ने अपनी विधायकी से भी इस्तिफा दे दिया अलाएं कि एक बात जरूर हो चकती कि ये सारे इस्तिफी विधायकों का रूल बहुत महतपूर्ण हो जाता है एक विधायकों का अध्यक्ष और दूसरे राज्यपाल ये दोनों समयधानिक पद हैं किसे पार्टी के नहीं होते हैं लेकिन अनुभवों की सचाई ये हैं कि स्पिकर सता पक्ष के मुफीद फैसले लेता हैं और राज्यपाल केंदर सरकार के कमफर्ट जोन के हिसाब से फैसले लेता हैं तो स्पिकर ने भी ये स्थिफ़ सुईकार नहीं किये कहा कि विधायकों को खोद आकर स्थिफ़ देने होंगे क्या पता ये स्थिफ़ उन्होंने खोद ही लिखे हैं या दबाओं में उनसे किसी ने जबरदस्ती लिखवाई हैं दस तारीक के शाम को ही बीजेपी ने विधायक दल के बैठक बुलाई जैसे ही सब विधायक बैठक में पहुंचे सब को कहा गया हैं कि आपके लिए गाडियां तयार हैं हमें कुछ वक्त के लिए सुरक्षित जगाप पर चलना हैं और आला कमान का भी यही आदेश हैं दरसल बीजेपी भी यह जानती थी कि कमलनात उनके विधायकों को तोड़ने की तयारी में हैं कोई नुकसान हो उससे पहले अपने विधायकों को मद्यपरदेश से बाहर ले चलें इधर 11 तारीक को सिंधिया ने बीजेपी के सदस्ता ली और इसी दिन शाम को बीजेपी न सिंधिया का नाम मद्यपरदेश से राज्य सबा के लिए एलान कर दिया यह तैह हुआ कि अगले दिन यानि की 12 मार्च को वो एमपी आएंगे और 13 को अपना नमांकन करेंगे इधर 12 तारीक के सुबह कांग्रेस ने अपने बाकी विधायकों को राज़स्तान के जैपूर भ में तपूर्ण होती हैं एमपी के राजेपाल उस वक्त लाल जी टंडन थे वो यूपी के लखनव के रहने वाले थे तो होली मनाने के लिए वो लखनव चले गए और सियासी संकट के हालात होने के बावजूद वापस नहीं आए अपने पहले से तैटाइम के हिसाब से ही इधर 12 तारीक के सुबच जीतू पटवारी बेंगलोरू गए क्योंकि जो विधायक बेंगलोरू में गए उनमें एक विधायक मनोज चौदरी भी था जो जीतू पटवारी का मैं मेरा भाई था मनोज की परिवार से हमेशा फोन पर बात होते थे और उसी नंबर की लोकेशन ट्रेस की गई और जीतू पटवारी मनोज के पिता को लेकर वहां पहुँच गई एक और बात जीतू और मनोज के रिष्टे के बारे में बीजेपी नेताओं को भी पता था इसलिए वो भी अलड़ते शुरूआत में बीजेपी वालों ने मनोज को कॉंग्रिस का भेजा हुआ आदमी माना जैसे ही होटल में जीतू और मनोज के पिता घुसे तो मनोज एक स्विमिंग पुल में वे दिखा जीतू पटवारी को देखते ही मनोज बोले अरे दादा आप यहां कैसे कुस देर बात हुई तभी बीजेपी के लोगों को इसका पता चल गया करनाटक में बीजेपी की सरकार थी तो बीजेपी के लोग पुलिस के साथ होटल पहुच गए मनोज को होटल के अंदर ले गए जीतू पटवारी को पुलिस ने घेर लिया हंगामा हुआ तो पुलिस कॉंग्रेस के लोगों को एक मिनी बस में भर कर पुलिस थाने ले गई लेकिन इस बात से मनोज की बीजेपी के लोगों की नजर में इज़त बढ़ गई क्योंकि अगर मनोज कॉंग्रेस का भेजा हुआ आदमी होता तो जीतू पटवारी के साथ भाग सकता था लेकिन नहीं भागा इसी वज़ा से बाद में मनोज को भी कॉंग्रेस के बाकी विधायकों के गुट में ही रखा गया लेकिन इस घटना के बाद सभी विदायकों से फोन वापस ले लिये गए होटल की सुरुक्षा बढ़ा दी गई और होटल में ही एक टेलिफोन बूत बना लिया गया साथ ही सभी विदायकों को ये भी बता दिया गया कि जो भी बात होगी वो रिकोर्ड होगी इसी बीच दो विदायक बिसाहूलाल और एंडिल सिंग कसाना भी वापस बीजेपी के साथ आकर मिल गए कुल मिलाकर अब तक विदायकों की संख्या 22 हो गई थी और ये संख्या कमलना सरकार गिराने के लिए काफी थी कहानी यहीं खत्म नहीं होती हैं इसके बाद भी बैंगलूरू में कई बार विधायकों को भगाने की कोशिश होती हैं कई बार एरपोर्ट से रास्ते बदले जाते हैं तो कई बार जीतू पटवारी जैसे नेताओं की कथे धुनाई भी होती हैं और आखरकार कैसे कमलनात हिम्मत हार गए और इस्तिफा दे दिया ये तमाम बातें किस्सा सियासी के अगले एपिसोड में यूटूब पर जाईए सर्च कीजे किस्सा सियासी विद हिंगलास दान या किस्सा सियासी जी राजस्तान और सियासत के गुणा भाग को टटोलती सियासी एपिसोड देखिए मिलेंगा अगले एपिसोड में तब तक के लिए नमस्कार